Hi guys, so chemistry में हमारे बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जिनका, जिनके पीछे, जिनके कॉन्सेप्ट्स के पीछे बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं जो शायद टेक्स्ट बुक के ज़रिए हमारे, हम तक कभी नहीं पहुंचती हैं, बिकॉज जो बहुत ही इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स हैं वो शायद टेक्स्ट बुक में से निकाल दिए जाते हैं। बट आज मैं आपको Graham's law के रिलेटेड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड देने वाला हूँ कि किस तरह से, अ, जो Graham's law ऑफ डिफ्यूजन है जो हम पढ़ते हैं, अ, हमारे इस चैप्टर में स्टेट्स ऑफ मैटर में, कि किस तरह से Graham's law played a very important role in the first nuclear bomb, ठीक है, जो पहली और एकमात्र न्यूक्लियर बॉम्बिंग हुई है ह्यूमैनिटी की हिस्ट्री में जापान के दो शहरों पर, उसके पीछे कैसे Graham's law जो है इम्पोर्टेंट था और बिना Graham's law के एप्लीकेशन के, uh, it would not have been possible to, uh, create the atomic bomb, ठीक है। तो you know it all starts with, you see it all starts with the second world war, जो कि 1939 में शुरू हो चुका था, आप जानते थे, right. So this was the beginning of one of the most dangerous phases of humanity. और 1939 के बाद आप जानते हैं कि ऑब्वियसली जो जर्मनी है, इटली है, ये जो एक्सिस पावर थे ये सब एक तरफ थे, राइट, जो सबसे डेंजरस पावर थे, एक तरह से हम बोल सकते हैं नेगेटिव पावर थे, बिकॉज हर जगह यहाँ पे डिक्टेटर, डिक्टेटरशिप थी। और इनमें से जो सबसे बड़ी गलती की थी वो की थी जापान ने, बिकॉज इनकी गलती की वजह से एक तरह से टर्निंग पॉइंट आया था, अ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की हिस्ट्री में। और वो ये था कि you know it was December 7 1941 जब जापान ने जो है अमेरिका के पर्ल हार्बर पर अटैक किया था, ठीक है। उस वक्त तक जो है अमेरिका ऑब्वियसली उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, बिकॉज जो है उसका कोई डायरेक्टली, डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं था। ऑब्वियसली वो, वो लोग हमेशा से जो है ब्रिटेन के और जो एली, एलीज थे उनके सपोर्ट में थे, they were part of it. But Japan के इस अटैक ने एक तरह से प्रवोक किया अमेरिका को, and they were like very strong के वो इस वॉर को जो है एंड करके रहेंगे और ऑब्वियसली एलीज जीतेंगे। They wanted to make sure, and Germans और इटली और ये लोग हमेशा से ही चाहते थे कि हो सके उतना टाइम अमेरिका को इन्वॉल्व नहीं करना है, बिकॉज एक बार हम ब्रिटेन से निपट लेंगे पूरा यूरोप हमारे कब्जे में आ जाएगा, और जापान उस तरफ से अगर एशिया को कवर कर लेगा तो you know then it would be easy for us to deal with USA. पर वो चाहते थे कि अमेरिका जो है, बिकॉज ऑलरेडी वो तब तक सुपर पावर था, वो चाहते थे कि अमेरिका हो सके उतना लेट एंटर करे इस वॉर में। लेकिन जापान की इस गलती ने, इस, अ, एक शॉर्ट, एक, एक कह सकते हैं ना, एक तरह से उनके हिसाब से एक बेवकूफ़ी ने पूरी तरह से इस, अ, वॉर का ट्रेजेक्टरी बदल दिया, राइट। सो दिसंबर 7 1941 में इन्होंने पर्ल हार्बर पे अटैक किया, जो एक्चुअली मेनलैंड अमेरिका में नहीं है, but it is part of the Hawaiian islands. अ, मैं यहाँ पे एक्चुअली गया हूँ, so I been to this place, so it's part of the, uh, Hawaiian islands, जहाँ पे, uh, वो उनकी टेरिटरी हुआ करती थी उस टाइम पे। और आप नक्शे में देखेंगे तो वो जापान से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, in the sense, uh, you know हम जब एक तरह से फ्लैट आप मैप देखें तो आपको पता नहीं चलेगा, बट because obviously हमारा जो है पूरा अर्थ स्फीयरिकल है, तो हिरोशिमा सॉरी जापान और जो हवाई है वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, तो उनको एक्चुअली उनके लिए पॉसिबल था अटैक करना वहाँ पे जाके। ऐसा नहीं कि वो बहुत ज़्यादा दूर अटैक करके आए। सो हवाई और जापान बहुत नज़दीक है, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं कोरिया से और जापान से। अगर आप हवाई जाएँ तो आपको देखने को मिलेगा कि no so much such a large number of tourist who actually come to Hawaii from Japan and Korea. In fact वहाँ पे खाना जो है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा कोरियन और वो सब मिलेगा, एंड that's why मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया था वेजिटेरियन खाना खोजना। But anyways so as I said, ये जो था एक तरह से टर्निंग पॉइंट था कि 7 दिसंबर 1941 में जो अटैक किया uh, जापान ने पर्ल हार्बर पे, उसकी वजह से America was sort of stubborn that वो ये जो है वॉर ख़त्म करके रहेंगे। सो ऑब्वियसली जब एक बार जर्मनी और इटली से निपट लिया तो because Japanese जो थे वो सरेंडर करने को रेडी नहीं थे, तो जो आखिरी रास्ता था वो ऑब्वियसली Nuclear bomb का था। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि हम जानते हैं कि जो बॉम्ब गिराए गए थे वो दो शहरों पे गिराए गए थे, हिरोशिमा और नागासाकी पे। पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है यहाँ पे कि एक्चुअली स्टार्टिंग में बात हो रही थी क्योटो और टोक्यो की, ठीक है, because ये दो भी मुख्य शहर हैं। बट उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट थे वो सर ट्रूमैन थे, और जो उस समय वॉर ऑफ सेक्रेटरी थे, राइट, उस समय जो वॉर ऑफ सेक्रेटरी थे जिनका नाम था स्टिमसन, राइट, उनकी सरनेम थी I guess, he was the war of secretary. और उन्होंने बताया कि हमारा जो मकसद है जापान पे अटैक करने का वो पूरी तरह से एक मिलिट्री पर्पस है, right, it's completely a military purpose, and हम नहीं चाहते कि जो बच्चे हैं और जो, जो आम जनता है उसको इतना ज़्यादा नुकसान हो, जापानीज आर्मी की गलतियों का या उनके लीडरशिप की गलतियों का खामियाजा वहाँ के, वहाँ की आम जनता को भुगतना पड़े। और एनीवेज क्योटो और टोक्यो एक तरह से जो है कल्चरल कैपिटल भी थे, बहुत ही जो है उनकी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स थी वहाँ पे। हिस्टोरिकली ये दोनों शहर बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। क्योटो जो है वो पुराना कैपिटल हुआ करता था, टोक्यो जो है वो नया नया कैपिटल था उस टाइम पे। तो स्टिमसन जो है वो एक्चुअली क्योटो में एक्चुअली हनीमून पर जाके आए थे, तो वो इसकी, इस शहर की हिस्टोरिक इंपॉर्टेंस को समझते थे और वो मानते थे कि बेसिकली इन दो शहरों पे बॉम्ब गिराना सही नहीं होगा, because एक तरह से आप बहुत ही उनके कल्चरल एस्पेक्ट को अफेक्ट करेंगे, उनकी आम जनता को अफेक्ट करेंगे। तो इस वजह से फिर जो है सिटीज़ को चेंज करके हिरोशिमा और नागासाकी को सिलेक्ट किया गया, because military purpose से अगर आप अटैक कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि आप अपनी पावर दिखाएं सो that Japan जो है सरेंडर करे, तो उसके लिए इन दो सिटीज़ के जगह पे इन दो सिटीज़ को अगर टारगेट किया जाए तो वो जो है ज़्यादा सही रहेगा अगर आम जनता को आप ध्यान में लेकर चलते हैं तो। That was the case, right. अब उसके बाद ऑब्वियसली आप जानते हैं दो बॉम्ब गिराए गए और ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि ऑब्वियसली टर्निंग पॉइंट था।
ह्यूमैनिटी के लिए because हमें पता चल गया कि कितना ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव टेक्नोलॉजी हम क्रिएट कर सकते हैं और कितना मिसयूज़ कर सकते हैं एक तरह से टेक्नोलॉजी का और कितना सतर्क रहना है राइट उस दिन से ऑब्वियसली जो टेक्नोलॉजी है, वो बंद हो गई न्यूक्लियर वेपन्स की। साइंटिस्टों ने बना दी, बहुत लंबा प्रोजेक्ट चला जिसे मैनहट्टन प्रोजेक्ट का नाम दिया गया था, जहाँ पे अमेरिका ने अपने बेस्ट ब्रेन्स को इन्वॉल्व किया था, चाहे वो रिचर्ड फेनमैन हो, जॉन व्हीलर हो रॉबर्ट ओपनहाइमर ने जो है पूरे इस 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 पूरे कैंपेन की, इस पूरे एफर्ट को जो है उसको जो है लीड किया था। And he had hired the best minds के जो है अमेरिका इस वॉर को जीते। वो मानते थे ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वेल, उसके बाद तो आप जानते हैं सिक्स अगस्त को और नाइन्थ अगस्त को ये जो बॉम्बिंग्स हुई उसके बाद जो है पूरी दुनिया हमेशा के लिए बदल गई और उसके बाद बहुत सारे एफर्ट्स हुए ये कोशिश करने के लिए कि न्यूक्लियर वेपन्स पे बैन लगे। Because अगर ये गलत हाथों में पड़ गया तो आप सोच नहीं सकते कि इसका क्या नुकसान हो सकता है। इनफैक्ट आज रियलिटी है कि नॉर्थ कोरिया जैसे सिरफिरे देशों के पास भी जो है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। पाकिस्तान के कुछ साइंटिस्टों ने ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबल कंट्रीज़ को बेच दी थी ब्लैक मार्केट में। और आज जो सबसे बड़ा एक मुद्दा है वो है न्यूक्लियर वेपन्स का, सॉरी न्यूक्लियर टेररिज्म का, कि अगर न्यूक्लियर वेपन्स टेररिस्ट के हाथ में लग जाते हैं तो आप सोच नहीं सकते क्या हो सकता है। In fact this is not just useless fear, but ऐसा कई बार हुआ है कि टेररिस्ट जो हैं उन्होंने न्यूक्लियर साइट्स पे अटैक किया है और वहाँ पे जो है प्लूटोनियम और यूरेनियम जो कि यूज़ होते हैं एटम बॉम्ब बनाने में, उसको चुराने की कोशिश की है पर वो नाकाम रहे हैं। पर आज भी दुनिया में कई सारी ऐसी न्यूक्लियर साइट्स हैं जिनकी आजू बाजू में जो प्रोटेक्शन होना चाहिए, जो सिक्योरिटी होनी चाहिए वो नहीं है। और जहाँ से एक्चुअली ये न्यूक्लियर न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए जो यूरेनियम और प्लूटोनियम चाहिए वो इजीली अवेलेबल है, ठीक है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है और उसके बाद जो लोकल गवर्नमेंट है that should make sure कि उनकी जो न्यूक्लियर साइट्स हैं वो प्रॉपरली प्रोटेक्टेड रहें, वहाँ पे सिक्योरिटी सही हो, ताकि इस तरह की जो चीज़ें हैं न्यूक्लियर टेररिज्म जैसी चीज़ें उनको जो है अवॉइड किया जा सके। ओके, सो नाइन्थ अगस्त को जो बॉम्ब गिराया गया था उसका नाम था फैट मैन, और 6 अगस्त को जो बॉम्ब गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय, राइट। ये दो नाम थे, ये दो कोड नेम थे इन दो बहुत ही पावरफुल न्यूक्लियर वेपन्स के। अब हमारे लिए जो है Graham's law ऑफ डिफ्यूजन जो हम स्टडी कर रहे हैं उस हिसाब से इंपॉर्टेंट क्या है, तो देखिए जो 9 अगस्त को गिराया गया था फैटमैन, ठीक है, वो बेसिकली बना हुआ था प्लूटोनियम का। तो इसके उसके अंदर जो फिशाइल मटेरियल था जिसका फिशन हुआ था, जिसकी वजह से इतनी एनर्जी रिलीज हुई थी, वो जो आइसोटोप था वो था प्लूटोनियम 239, ठीक है। हम जो है यहाँ पे बात करेंगे यूरेनियम की, because uranium के लिए खास करके Graham's law of diffusion use हुआ था, और इसके अंदर जो यूरेनियम यूज हुआ था that was uranium 235, ये वाला जो है आइसोटोप यूज हुआ था, और ये बॉम्ब जो है आपका वो 6 अगस्त को गिराया गया था, ठीक है। नाउ और ये ऑब्वियसली ये वाला जो है वो नागासाकी पे गिराया गया था और ये वाला जो है that was bombarded on Hiroshima. तो 6 अगस्त को यूरेनियम वाला जो Nuclear bomb है वो हिरोशिमा पे गिराया गया था। अब देखिए यहाँ पे Graham's law ऑफ डिफ्यूजन कैसे काम आता है और कैसे Graham's law का जो जो प्रिंसिपल है उसके बिना Nuclear bomb बनाना पॉसिबल नहीं होता। तो देखिए यूरेनियम जो है उसके दो मेन आइसोटोप्स हैं, एक है आपका यूरेनियम 235 और दूसरा यूरेनियम 238। अब प्रॉब्लम ये है कि जो मेजोरिटी पार्ट है यूरेनियम 238 होता है, पर ये जो है आपका फर्टाइल है, ठीक है। फर्टाइल इन द सेंस इसमें से ऐसा आइसोटोप मिलता है जिससे आप बॉम्ब बना सकते हैं, पर आप खुद इसका यूज नहीं कर सकते बॉम्ब बनाने के लिए। On the other hand uranium 235 जो था वो फिशाइल था, मतलब सीधा सीधा आप इसका इस्तेमाल यूज कर सकते थे बॉम्ब बनाने के लिए, न्यूक्लियर फिशन के लिए, because पूरा जो एनर्जी प्रोडक्शन है, जो इतनी डिस्ट्रक्टिव एनर्जी रिलीज होती है इतनी बड़ी मात्रा में, वो बेसिकली फिशन की प्रोसेस से रिलीज होती है। जब एक हैवी न्यूक्लियस दो दूसरे छोटे न्यूक्लियस में टूटता है और न्यूट्रॉन्स बनते हैं और बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। तो आप ऑब्वियसली जो फर्टाइल है वो यूज़ नहीं कर सकते directly, you can use the fissile. तो फिशाइल जो आइसोटोप था यूरेनियम 235 था, पर उसकी जो मात्रा है, उसकी जो मात्रा होती है नेचुरल यूरेनियम में वो खाली 0.72% होती है। तो इट वाज वेरी इंपॉर्टेंट कि नेचुरल यूरेनियम में से यूरेनियम 235 और 238 को अलग किया जाए, सो that आप इस वाले को यूज कर सको। तो इन्होंने बेसिकली क्या किया कि यूरेनियम को जो है रिएक्ट किया फ्लोरीन से, और जब आप ऐसा करते हैं तो आपको एक वॉलेटाइल कंपाउंड मिलता है जो कि एक्चुअली सॉलिड होता है, पर थोड़ा सा गर्म करने पे गैस में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं uranium hexafluoride, right. This is uranium hexafluoride, ठीक है। सो ये बनाया जाता है फ्लोरीन से रिएक्ट करवा के। तो ऑब्वियसली because यहाँ पे दो आइसोटोप हैं, 235 है और 238 है, तो ये दोनों अलग-अलग कंपाउंड बनेंगे, एक होगा 235 और दूसरा वाला होगा 238, ठीक है। ये दो जो है आपके अलग-अलग आइसोटोप बनेंगे। अब let's see Graham's law यहाँ पे कैसे काम करता है। तो आप जानते हैं कि Graham's law basically is about the law of diffusion, right, कि जो, जो, जो दो गैसेस होती हैं कौन कितना फास्ट डिफ्यूज करेगा। Let's say कि इस पॉइंट से हम स्टार्ट करते हैं और यहाँ तक हमें पहुँचना है। हमारे पास दो गैसेस हैं ए और बी, और दोनों के लिए आप सेम टाइम दे रहे हैं। लेट से आप हाफ एन आवर दे रहे हैं, हाफ एन आवर दे रहे हैं आप, तो आधे घंटे में ए जो है वो सिर्फ यहाँ तक पहुँचती है और बी जो है वो यहाँ तक पहुँचती है। इसका सीधा मतलब होता है कि बी का मॉलिक्यूलर मास जो है वो ए से कम होगा या बी की डेंसिटी ए से कम होगी। तो सेम टाइम में अगर ए का डिफ्यूजन कम है और बी का डिफ्यूजन ज़्यादा है, मतलब बी की डेंसिटी कम होनी चाहिए, ए की डेंसिटी ज़्यादा होनी चाहिए, because rate of diffusion is inversely proportional to the square root of the density. That was the Graham's law of diffusion, right? और अगर आप बाकी की चीजें सेम रखते हैं, right, density is mass upon volume, right, और अगर आप वन मोल गैस लेते हैं, टेम्परेचर भी सेम रखते हैं, तो वॉल्यूम भी सेम आएगा दोनों गैसेस का, तो actually density can be डेंसिटी की जगह पे हम मास ले सकते हैं और मास क्या होता है? मोलर मास होता है, राइट? Because आप जो है 22.4 लीटर लेंगे तो ऑब्वियसली जो मास होगा वो मोलर मास होगा, इसलिए डेंसिटी के जगह पे हम लोग जो है मॉलिक्यूलर वेट भी यूज करते हैं। This is the Graham's law of diffusion that the rate of diffusion of any gas is inversely proportional to the square root of its molar mass, ठीक है। तो जो गैस, जिस गैस का मॉलिक्यूलर मास कम होगा उसका डिफ्यूजन फास्ट होगा, और जिस गैस का मॉलिक्यूलर मास जो है ज्यादा होगा उसका डिफ्यूजन जो है वो स्लो होगा। तो सीधी सी बात है, आप खुद सोचिए कि यूरेनियम 235 एफ सिक्स है और यूरेनियम 238 एफ सिक्स है, तो ऑब्वियसली इसका जो मास है वो कम है, इसका जो मास है वो ज़्यादा है, तो ये जो है ज़्यादा ज़्यादा डिफ्यूज करेगी सेम टाइम में, और ये जो है वो कम डिफ्यूज करेगी। डिफरेंस कम होगा, पर जितना ज़्यादा आप ट्रैवल करवाएँगे उतना ही जो है ये डिफरेंस बढ़ता जाएगा। सो बेसिकली इस तरह से जो है स्टेनलेस स्टील की टनल बनाएगी, because ये जो गैस है वो काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव है, बहुत ही अच्छी ऑक्सीडेंट है, लुईस एसिड भी है। तो इनके मिक्सचर को जब आप इस तरह से रिलीज करते हैं एक टनल के अंदर, राइट, ये 235 है और ये 238 है, तो धीरे धीरे क्या होता है जब ये ट्रैवल करते हैं, राइट, जैसे जैसे ये ट्रैवल करेंगे तो ये लाइन इसकी है, ये, ये ऐसे ऐसे मूव कर रही है आगे टनल के अंदर, और उसके बाद ये भी मूव कर रही है इस तरह से। लेकिन क्योंकि आप बहुत लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करवा रहे हैं तो आप समझते हैं इसकी वजह से क्या होगा। इसकी वजह से ये होगा कि धीरे धीरे इनके बीच में जो डिफरेंस है वो बढ़ता जाएगा, ये यहाँ तक पहुंचेगी और ये जो आपकी गैस है 238 जो ज़्यादा भारी है वो पीछे रह जाएगी, वो बेसिकली सिर्फ यहीं तक होगी। तो धीरे धीरे क्या होगी, सारी की सारी आगे की तरफ आने वाली जो गैस होगी वो 235 होगी, क्योंकि वो हल्की है तो उसका डिफ्यूजन ज़्यादा होगा, 238 भारी है तो उसका डिफ्यूजन कम होगा। तो क्योंकि ये गैस अपने आप एकदम आगे आ जा रही है और ये हैवी गैस जो पीछे रह जा रही है, तो इस तरह से आप फिल्टर कर सकते हैं कि ज़्यादातर जो आगे आने वाली गैस होगी वो 235 होगी। तो धीरे धीरे अगर आप ये प्रोसेस बार बार रिपीट करते हैं तो आप काफ़ी हद तक 235 जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं प्योर फॉर्म में, राइट। तो इस तरह से गैस जो आपका यूरेनियम है उसे पहले गैस में कन्वर्ट किया गया, मतलब पहले जो यू एफ सिक्स है वो एक सॉलिड होता है, फिर वो क्योंकि वॉलेटाइल होता है उसको थोड़ा सा गर्म करते हैं तो गैस में कन्वर्ट होता है, और फिर ये दोनों गैस का जो मिक्सचर उसको टनल के थ्रू पास करवाया जाता है, डिफ्यूज करवाया जाता है, और जो हल्की गैस है क्योंकि वो जो है ज़्यादा डिफ्यूज करती है तो वो पहले कलेक्ट हो जाती है, और इस तरह से जो है प्योर 235 कलेक्ट किया गया, जिसको फिर फाइनली जो आपका लिटिल बॉय था nuclear bomb उसके अंदर इस्तेमाल किया गया, जो फिर हिरोशिमा पे गिराया जाता है, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है कि जापान ऑलमोस्ट बर्बाद हो जाता है। बट then उसके बाद आप जानते हैं क्या उन्होंने बहुत मेहनत की, और आज के दौर में पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा नोबेल प्राइज अगर किसी के पास है तो वो जापान के पास है। तो उसके बाद उन्होंने अपने ग्रोथ पे, अपने बच्चों की पढ़ाई पे बहुत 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 ज़्यादा मेहनत की, और आज हम जानते हैं कि जापानीज इतनी मेहनत करते हैं कि उनको ज़बरदस्ती छुट्टी दी जाती है, वैकेशन दी जाता है, तब जाके वो छुट्टियों पे जाते हैं, अदरवाइज वो नहीं जाते, right. So you know here you see a practical application, though a destructive one, but a practical application of how a law of chemistry was used To sort of you know separate the isotopes of uranium which was used in the manufacturing of world's first nuclear weapon, right? तो आई होप आपको ये स्टोरी इंटरेस्टिंग लगी होगी। ऐसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं केमिस्ट्री की जो मैं आपको बताता रहूँगा, सो दैट स्टडीज़ जो है आपके लिए थोड़ी सी इंटरेस्टिंग हो। Thank you so much for watching this video.